दोस्तों, आज टाटा IPL 2023 का मैच नंबर 17 खेला जाएगा। ये मुकाबला चेन्नई सुपर किंग इसके साथ ही राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाने वाला है। तो आखिरकार इस मुकाबले के लिए क्या होने वाली है pitch report, pitch पर किन गेंदबाजों और किन बल्लेबाजों को मिलने वाली है मदद, कितना बनेगा फर्स्ट इनिंग में, कितना बनेगा सेकंड इनिंग में स्कोर, कौन सी टीम जीतेगी ये मुकाबला, इसके साथ ही क्या होने वाली है दोनों टीमों की फाइनल प्लेइंग लेवल, इसके साथ अलावा आपकी फैंटेसी टीम में किन 11 खिलाड़ियों को होना चाहिए, कौन से खिलाड़ी देने वाले हैं आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट, ए टू जेड सभी जानकारियां हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस मुकाबले की फाइनल फैंटेसी टीम पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़ जाए। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए सिंपल से तीन स्टेप फॉलो करना है। वीडियो के नीचे मोर का आइकन नजर आ रहा होगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपने टेलीग्राम का लिंक दिया, आप जैसे उस पर टैप करेंगे तो हमारे official Telegram trakin cricket के पेज पर पहुंच जाएगा। वहां पर आपको ज्वाइन करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा कि दोस्तों वहां पर लगभग चौंसठ हज़ार लोगों ने ज्वाइन करके रखा, उन लोगों को हर दिन विनिंग टीम मिल रही। तो अगर आप भी विनिंग टीम पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। तो आइए बात करते हैं इस मुकाबले के बारे में। दोस्तों इस मुकाबले की बात की जाए दोस्तों ये मुकाबला 12 तारीख को भारतीय समय अनुसार रात्रि साढ़े सात बजे से चेन्नई के MA Chidambaram Stadium में खेले जाने वाला। ये मुकाबला धोनी और इसके साथ ही राजस्थान के बीच खेला जाएगा। वैसे दोस्तों आपके हिसाब से धोनी और राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन में से कौन सा खिलाड़ी इस मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन करने वाला है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इस मुकाबले के लिए दोस्तों सबसे पहले वेदर रिपोर्ट के बारे में। दोस्तों वेदर की बात की जाए दोस्तों ह्यूमिडिटी तिरानवे परसेंट है, बारिश के कोई चांस नहीं हुए। दोस्तों टेम्परेचर की बात करें दोस्तों इस ग्राउंड का जो टेम्परेचर है 26.1 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की pitch report के बारे में। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं ग्राउंड के डायमेंशन के बारे में, जो कि जानना आपके लिए बेहद जरूरी हो जाता है। ग्राउंड डायमेंशन की बात की जाए, ऑफ साइड की जो बाउंड्री है 68.58 मीटर है। इसके साथ ही ऑन साइड की बाउंड्री 68.58 मीटर, इसके अलावा फ्रंट साइड की बाउंड्री 65.83 मीटर, इसके साथ ही बैक साइड की बाउंड्री की बात की जाए दोस्तों 65.83 मीटर। तो इस तरीके का ग्राउंड डायमेंशन रहने वाला है इस मुकाबले के लिए। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं pitch report के बारे में। दोस्तों pitch report की बात की दोस्तों ये पिच बैटिंग फ्रेंडली, यहाँ पर पेस और स्पिन दोनों तरीके के गेंदबाजों को पूरी पूरी तरीके से मदद मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों इस ग्राउंड का जो फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक है, वही सेकंड इनिंग एवरेज स्कोर 150 है। इस ग्राउंड पर जो लास्ट के 10 मुकाबले खेले गए हैं दोस्तों अट्ठावन विकेट पेसर्स और इसके साथ ही अट्ठावन विकेट स्पिनरों को मिले हैं। तो कुल मिलाकर पेस और स्पिन यहाँ पर शकमान इक्वल गेंदबाजी का प्रदर्शन रहता है। तो कुल मिलाकर ऐसे में सवाल उठता है कौन से खिलाड़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, वो हम आपको आगे बताएंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। इसके साथ दोस्तों इस ग्राउंड पर कुल 121 मुकाबले खेले गए। पहले बैटिंग करने वाली टीम को चौंसठ, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम को पचपन मुकाबलों में जीत मिली है। तो क्लियरली यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कप्तान टॉस जीत करके यहाँ पर पहले बल्लेबाजी ही करना चाहेंगे, क्योंकि बल्लेबाजी करके बड़ा स्कोर लगाना चाहेंगे। इसके अलावा स्कोरिंग पैटर्न आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इस ग्राउंड पर रिसेंट तीन मुकाबलों के बारे में। जो रिसेंट के तीन मुकाबले खेले गए हैं, एक मुकाबला चेन्नई और लखनऊ के बीच खेला गया था, इसमें दोस्तों पेसर्स को छः, स्पिनर को आठ विकेट मिले। इसके साथ ही एक मुकाबला डीसी और इसके हैदराबाद के बीच खेला गया, इसमें पेसर्स को पाँच और स्पिनर को चार विकेट मिले। इसके अलावा एक मुकाबला एमआई और पंजाब के बीच खेला गया, इसमें पेसर्स को तीन और स्पिनर को पाँच। तो किसी मुकाबले में पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिले हैं तो किसी मुकाबले में स्पिनर को। तो कुल मिलाकर यहाँ पर समान इक्वल गेंदबाजी होने वाली। इसके अलावा तो आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोनों टीमों के लास्ट दस मुकाबलों के प्रदर्शन के बारे में। दो, दोस्तों लास्ट दस मुकाबलों की बात की जाए, दोनों टीमें पाँच पाँच मुकाबलों में जीत करके आ रही है, अपने पाँच दस में से पाँच पाँच मुकाबलों में जीत दर्ज करने में कामयाब रही। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोनों टीमों की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में, फिर आपको बताते हैं फैंटेसी टीम के बारे में। दोस्तों फाइनल प्लेइंग इलेवन की बात करें, अभी जो प्रिडिक्टेड प्लेइंग इलेवन सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान के बारे में। दोस्तों राजस्थान की तरफ से खेलने वाले यशस्वी जायसवाल, जोस बटलर, इसके साथ ही संजू सैमसन, रियान पराग, सिमरन हेटमायर, इसके अलावा ध्रुव जुरेल और वहीं दोस्तों जेसन होल्डर, इसके अलावा रविचंद्रन अश्विन, ट्रेंट बोल्ट और इसके साथ ही संदीप शर्मा, युजवेंद्र चहल खेलने वाले हैं। तो ये होने वाली है दोस्तों यहाँ पर राजस्थान टीम की प्लेइंग। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। चेन्नई की तरफ से खेलने वाले ऋतुराज गायकवाड़, डेविन कॉनवे, इसके साथ ही अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, अंबाती रायडू और Ravindra Jadeja, Mahendra Singh Dhoni, Dwaine Pretorius, Mitchell Santner, Sisanda Magala, इसके साथ ही दीपक चहर होने वाले हैं। तो ये होने वाली है दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन। वैसे दोस्तों आपके हिसाब से दोनों टीमों में से किस टीम की प्लेइंग इलेवन सबसे खतरनाक है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपनी फाइनल टीम के बारे में, जो स्टेट्स को देख करके अभी हमने बनाई। इस टीम की बात की जाए दोस्तों, इस टीम में विकेट कीपर की बात करें दोस्तों डेविन कॉनवे, जोस बटलर और संजू सैमसन को लिया। इसके साथ ही बैटर्स की बात की जाए दोस्तों, बल्लेबाज के तौर पर हमने अभी अपनी टीम में लिया है ऋतुराज गायकवाड़। इसके अलावा दोस्तों दूसरे बल्लेबाज की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों हमने लिया है शिवम दुबे को, इसके साथ ही अजय यशस्वी जायसवाल, इसके साथ ही ऑलराउंडर की बात करें मिचेल सेंटनर, रविंद्र जडेजा, बॉलर्स की बात करें तो सिसांडा मागाला, ट्रेंट बोल्ट और इसके अलावा युजवेंद्र चहल होने वाले हैं। तो ये अभी हमने टीम बनाई, इसमें captain Buttler, vice captain Sanju Samson को बनाया है। दोस्तों ये अभी फाइनल टीम नहीं, फाइनल आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिलेगी, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहीं पर दोस्तों टॉस के बाद आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। तो आशा करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी पसंद है, पसंद लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।